नमस्ते विद्यार्थियों, ये वीडियो जो आप देख रहे हैं उन विद्यार्थियों के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है जिनका अभी कक्षा बारहवीं का हिंदी विषय का प्रश्न पत्र नहीं हुआ है, लेकिन यह वीडियो उन सब विद्यार्थियों के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण है जो अभी कक्षा ग्यारहवीं उत्तीर्ण करके कक्षा बारहवीं में आए हैं। आपको कक्षा बारहवीं के आने वाले प्रश्न पत्र में शत प्रतिशत अंक, हंड्रेड परसेंट मार्क्स कैसे लाए जाए, इस और आपका ध्यान आकर्षित करते हुए आने वाले हिंदी के प्रश्न पत्र के प्रत्येक प्रश्न को किस तरह से हल करें, ये तरीका आपको बताया जाएगा। आपको मैं यह भी बताने जा रहा हूं कि प्रत्येक प्रश्न को आप किस प्रकार से उत्तर देंगे, उसको किस प्रकार से समझेंगे और फिर परीक्षा की उत्तर पुस्तिका में अपना प्रश्न हल करेंगे, जिससे कि आपको पूरे के पूरे अंक प्राप्त हो। इस वीडियो के माध्यम से आपको एक और इम्पोर्टेंट जानकारी हम देने जा रहे हैं कि अभी परीक्षा की तिथियों की घोषणा नहीं हुई है। लॉकडाउन की वजह से परीक्षा मई के अंतिम सप्ताह में होने की संभावना है या जून में हो सकती है, लेकिन परीक्षा की तिथि की घोषणा के पश्चात और परीक्षा प्रारंभ होने से पहले हम केवल कक्षा बारहवीं के हिंदी विषय के प्रश्न पत्र को अच्छी तरह से हल करके सेंट परसेंट, हंड्रेड परसेंट, शत प्रतिशत अंक लाने योग्य आपको बनाने के लिए एक वीडियो की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इस सीरीज में आपको प्रत्येक दिन कम से कम एक वीडियो अपलोड करके SARAL HINDI यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाया जाएगा। इसलिए आइए हम शुरू करते हैं अपनी बात को। दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए कि कक्षा बारहवीं का आपका जो प्रश्न पत्र है ये कुल 80 अंकों का होगा। 80 अंकों में से 20 प्रश्न आपके 20 अंकों के जो प्रश्न हैं वो पहले ही हो चुके हैं श्रवण तथा वाचन और परियोजना कार्य यानी प्रोजेक्ट के माध्यम से। तो अब आपके बचे जो अंक है वो कुल 80 अंकों का प्रश्न पत्र होगा। 20 अंक में से अधिकतम अंक जो आपको मिलना चाहिए थे वो मिल चुके होंगे। सामान्यतः यह देखा गया है कि जो बच्चे बहुत अच्छा करते हैं हिंदी में उन्हें 20 में से 20 अंक विद्यालय स्तर पर मिल जाते हैं और जो बच्चे थोड़े से कमजोर होते हैं उनको भी 18, 19, 20 इस तरह से अंक मिलते हैं।
इसलिए आप समझ लीजिए कि आपको इतने अंक तो मिल चुके हैं। अब जो 80 अंक है, इनमें से अगर आप 75 से 80 के बीच में अगर ले आए तो हिंदी विषय में आपके अंक 95 के आंकड़े को छू लेंगे। और दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है कि यदि आप हिंदी जैसे विषय में 95 अंक ले आते हैं या 90 से ऊपर अंक लाते हैं कुल मिलाकर, तो आपका ओवरऑल परसेंटेज एकदम बहुत अप कर जाएगा, बहुत अच्छा रहेगा। मैंने व्यक्तिगत रूप से बहुत सारे बच्चों के मार्क्स को देखा है कि जो बच्चे सारे विषय में 95 परसेंट मार्क्स ले आते हैं, लेकिन अगर उनको हिंदी में 70-75 अंक आए तो उनके परसेंटेज 90 से डाउन हो जाते हैं और कई बार इस वजह से भी कॉलेज लेवल पर कट ऑफ मार्क्स के नीचे रह जाते हैं। आइए प्रश्न पर हम आते हैं। पहला प्रश्न आपका जो होगा, कुल तेरह प्रश्न आपके इस प्रश्न पत्र में आएंगे। आपको ये ध्यान रखना है कि इस तेरह में से जो प्रश्न जितने अंक का है, पूरे के पूरे अंक आपको मिलना चाहिए, एक भी अंक नहीं कटना चाहिए। हम इसका तरीका बताने जा रहे हैं। पहला प्रश्न में आपका अपठित गद्यांश आता है और एक अपठित काव्यांश आता है। दो प्रश्न होते हैं। पहले ये प्रश्न पंद्रह अंक का आता था, अब यह दो टुकड़ों में एक दस और एक पांच, कुल पंद्रह अंक का आएगा। पहले अपठित गद्यांश पंद्रह का होता था और काव्यांश मिलाकर बीस हो जाते थे, अब पंद्रह के आएंगे। अपठित गद्यांश बोध में एक गद्यांश रहेगा जो पहले आपने नहीं पढ़ा है, और वह गद्यांश जिसे आपने नहीं पढ़ा है उसी को हम अपठित कहते हैं। और उस गद्यांश में कुछ शब्द आते हैं, उन शब्दों के प्रयोग पर, उनके अर्थ पर, उनके विलोम पर और उन शब्दों की विशेषता पर प्रश्न रहेंगे। उस गद्यांश का शीर्षक क्या होना चाहिए, इस पर एक प्रश्न अवश्य आता है। और उस गद्यांश में जो शब्द होते हैं उन शब्दों को दूसरे रूप भी आपको आना चाहिए, क्योंकि रचनांतरण पर भी प्रश्न रहेगा। जो उसमें वाक्य आएंगे उस वाक्य का रूपांतरण पर आधारित प्रश्न भी होगा। कोई आपको वाक्य दिया जा सकता है, कोई शब्द दिया जा सकता है जिसको उसके दूसरे रूप में आपको बदलना होता है, है ना। आपका सबसे पहला काम है जो पढ़ने का समय मिलता है प्रश्न पत्र का, उसमें आप निश्चित रूप से बहुत अच्छी तरह गद्यांश को पढ़ लेंगे और सबसे पहले उसका केंद्रीय भाव समझते हुए उसका शीर्षक क्या होना चाहिए इस पर आप विचार करेंगे। और उसमें जरूर कुछ प्रश्न होंगे, उन प्रश्नों का संबंध गद्यांश में जो लिखे हुए शब्द है उनसे होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि इस गद्यांश में कौन सा ऐसा शब्द या शब्दांश है जो लोकोक्ति है या मुहावरे के रूप में प्रयोग हुआ है, उस पर प्रश्न हो सकता है। उसके तत्सम शब्द कौन से है, तद्भव शब्द कौन से है, उसमें कौन सा ऐसा वाक्यांश है जिसके लिए एक शब्द हो सकता है, अर्थात पूरी तरह से शब्द, अर्थ और उसके प्रयोग पर आधारित प्रश्न होते हैं। इसलिए आपको इन चीजों पर विचार करना है। और कुछ प्रश्न ऐसे भी होते हैं जिनका उत्तर उस गद्यांश में ही निहित भाव पर होता है। तो इस तरह से 10 में से 10 अंक आप लाने के लिए ध्यानपूर्वक गद्यांश को पढ़ते हुए ये ध्यान रखिए कि जिस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं उस तरह के प्रश्नों की थोड़ी तैयारी आपकी पहले से ही हो। इसलिए परीक्षा में प्रवेश करने से पहले आज ही से आपकी तैयारी ये होना चाहिए कि कम से कम आप 5 से 10 अपठित गद्यांश को हल करें। इस पर भी हम आने वाले समय में वीडियो अपलोड करने वाले हैं। दूसरा प्रश्न रहेगा अपठित काव्यांश का। देखिए, जो काव्यांश का बोध है उसमें भी प्रयोग और रचनांतरण से आधारित प्रश्न होते हैं, शीर्षक भी पूछा जाता है। कभी-कभी उस काव्यांश की भाषा शैली के बारे में पूछा जाता है, उस काव्यांश में रस कैसा प्रयोग हुआ है, छंद कैसा है, अलंकार कैसा है, इसके बारे में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसलिए आपको काव्यांश की भाषा, काव्यांश की आ, का भाव, उसमें प्रयुक्त रस, छंद, अलंकार, अगर उस काव्यांश को गाया जा सकता है तो गीति तत्व और उसके छंद का प्रकार, इस पर भी साधारण प्रश्न हो सकते हैं। काव्यांश में जो कोई पंक्ति आई है उससे रिलेटेड क्वेश्चन हो सकता है। इसके लिए भी आपको हम भाव, भाषा, रस, छंद, अलंकार कैसे देखते ही पहचान ले, इस पर आने वाले वीडियो में, आने वाले जो सीरीज में जो वीडियो रहेंगे उसमें इसका हल भी आपको बताया जाएगा। लेकिन 5 से 10 अपठित काव्यांश आपको अच्छी तरह हल करके देखना है और जब तक 5 में से 5 अंक प्राप्त न हो जाए, आपकी गलती कौन से पार्ट पर हो रही है, क्वेश्चन नंबर 1 और 2, अपठित गद्यांश और काव्यांश आप 5 से 10 हल करके देखेंगे और कौन से पार्ट पर आपकी गलती हो रही है केवल उसी पर आप ध्यान करके उसी की तैयारी कर लेंगे तो आपको 15 में से 15 अंक लाने से कोई रोक नहीं सकता। हम आपके साथ में हैं और आपको इतने अंक आएंगे ही, ये समझ के चलिए। अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी हल करने में आती है अभ्यास के दौरान तो आपसे विनम्र अनुरोध है, आप चैनल के कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स बॉक्स में जरूर अपनी बात रखें। मैं व्यक्तिगत रूप से आपका जो है उत्तर दूंगा। आप जरूरत पड़ने पर मुझसे पर्सनली बात भी कर सकते हैं।
देखिए आगे आगे जो आपका प्रश्न तीन रहेगा, दिए गए जो अप्रत्याशित विषय रहेंगे उसमें कुछ नए विषय रहेंगे। इन विषयों में से किसी एक विषय पर रचनात्मक लेखन वाला प्रश्न रहता है। प्रश्न तीन है, इसको हम निबंधात्मक प्रश्न यानी निबंध वाला प्रश्न भी आप कह सकते हैं। आपको तीन चार विषय दिए जाएंगे, किसी एक विषय पर आपको अच्छे से डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में निबंध की तरह एक लेख लिखना होता है। और ये जो विषय आएंगे आपने कभी सोचे नहीं होंगे या करंट टॉपिक पर हो सकते हैं, लेकिन उस विषय का प्रारंभ कैसे करना है, मध्य कैसे होगा, उपसंहार कैसे होगा, उससे संबंधित क्या-क्या बातें और कैसे आपको लिखना चाहिए, ये आपको ध्यान में होना चाहिए। इस पर भी हम कुछ उदाहरण के साथ आपको निबंधात्मक कुछ निबंधों पर, कुछ नए-नए विषय पर जो आ सकते हैं परीक्षाएं, उस पर वीडियो डालने वाले हैं। लेकिन आप ये जो तीसरा प्रश्न है, इसमें बच्चे गलती क्या करते हैं कि अगर डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों का पूछा है, उनको पता भी नहीं चलता, चार सौ शब्द, पांच सौ शब्द लिख देते हैं और बहुत सारी ऐसी बातें लिख देते हैं जो उनको, जिसका संबंध उस विषय से नहीं है या जहां जो लिखना चाहिए उसकी बजाय वो अलग-अलग तरह की चीजें लिख देते हैं। आपका यह प्रश्न बड़ा, इसका उत्तर एकदम सटीक होना चाहिए कि प्रारंभ कैसे करना है, यानी उसकी प्रस्तावना कैसे करनी चाहिए, फिर विषय को परिभाषित कैसे करना है, फिर तीसरे और चौथे पैराग्राफ में उसका विस्तार कैसे करना है और अंतिम पैराग्राफ में उसको समेटना कैसे है। इसके लिए आपकी सबसे ज्यादा जानकारी जिस विषय पर हो उसी विषय पर आप ये रचनात्मक लेखन करें पांच नंबर का, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। अगर हम गलत सलत लिखेंगे तो इसमें पांच में से एवरेज मार्क्स तीन साढ़े तीन मिल जाएंगे, लेकिन आपने टू द पॉइंट आंसर अगर लिखा है तो आपको पांच में से पांच अंक मिलेंगे। और ये बहुत जरूरी है कि जो भी निबंध लिखे, रचनात्मक लेखन करें, अगर कोई कोटेशन, कोई कविता की पंक्ति किसी भी विषय से संबंधित आपको अगर याद है, जिस पर, जिस विषय पर आप लिख रहे हैं उस विषय से संबंधित कोटेशन, कविता की पंक्ति को से प्रारंभ करके अपनी बात को अच्छी कविता की पंक्ति या कोटेशन से अपनी बात को समाप्त करेंगे तो आपकी भाषा पर पकड़ है और कौन सी चीज कहाँ प्रयोग करना चाहिए कॉपी जांचने वाला इसको समझ जाता है और खुशी-खुशी आपको पांच में से पांच अंक देने में उन्हें कोई संकोच नहीं होता। इसलिए ये तीसरा प्रश्न बेहद महत्वपूर्ण था। चौथा प्रश्न देखिए, कार्यालयी पत्र विकल्प सहित। इसमें इस तरह के प्रश्न आते हैं, औपचारिक प्रश्न होता, औपचारिक पत्रों से संबंधित किसी नगर पालिका अधिकारी को आपको स्वच्छता से रिलेटेड लिखना है, किसी बिजली के अधिकारी को आपको बिजली की व्यवस्था से संबंधित लिखना है, नौकरी के लिए आपका आवेदन पत्र हो सकता है, किसी विभाग को शिकायती पत्र हो सकता है। तो कार्यालयी पत्र का मतलब ऐसे कोई पत्र जो किसी न किसी कार्यालय के अधिकारी को लिखे जाते हैं और हमारे आम आदमी की या नौकर पेशा लोगों की समस्या से जुड़े होते हैं, इसी से संबंधित प्रश्न आते हैं।
इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप किसी भी अधिकारी को संबोधित कैसे करते हैं, पहले उस अधिकारी का पद नाम, फिर उसके कार्यालय का पता, उसके बाद आपको विषय जरूर लिखना है। विषय प्रश्न में ही दिया होता है, तो उसको कैसे आपको व्यवस्थित तरीके से लिखना है, फिर विषय के लिए आपको अपनी बात कैसे विनम्रता पूर्वक रखना है और कैसे उस लेटर की बॉडी रहेगी जो बहुत लंबी भी नहीं होना चाहिए और बहुत शॉर्ट भी नहीं होना चाहिए। तो टू द पॉइंट आप अपनी विषय की जो बॉडी है, जो उसका जो ये कहना चाहिए विषय वस्तु है, उसको कैसे रखें और उसके बाद पत्र का अंत करने की भाषा आपकी कैसी हो। आपकी भाषा अगर बहुत शालीन है, बहुत विनम्र है और बहुत सटीक है, तो कोई पत्र पढ़ने वाला, कापी जांचने वाला तीन लाइन पढ़ करके और आप पत्र का जो प्रारूप है वो देख के आपको पांच में से पांच अंक दिए बिना नहीं रहेगा। इस पर भी एक दो वीडियो हम आगे डालने वाले हैं इसी सीरीज में। मैंने आपको लेकिन ये इतना जरूर बताया है कि इसको आप इसी इन सब चीजों को, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हल करें। इसके बाद अगला जो प्रश्न आपका आएगा दोस्तों, वो होगा विभिन्न माध्यमों के लिए पत्रकारी लेखन। आपकी जो एक पुस्तक है ना, अभिव्यक्ति और माध्यम, बहुत सारे बारहवीं के बच्चों को तो ये पता ही नहीं रहता कि ऐसी कोई किताब भी है। सब चूंकि तैयारी गाइड से करते हैं, इसलिए अभिव्यक्ति और माध्यम में किताब है इलेवन ट्वेल्व दोनों के लिए एक ही है। ट्वेल्व का सिलेबस अलग है, इसी में इलेवन का एक पार्ट अलग है। इसमें से पांच प्रश्न पांच अंक के आते हैं, कुल बीस मार्क्स के इस किताब में से प्रश्न आते हैं, है ना। लेकिन पांच ऑब्जेक्टिव आते हैं जिनमें एक लाइन में या एक शब्द में या एक वाक्य में उसका उत्तर लिखना होता है। तो ये जो पांच बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे, इसमें बहुविकल्प यानी चार में से एक वाक्य को, एक उत्तर को चुनना भी हो सकता है। और ये प्रश्न मैं आपको अभी से बता दूं, देख लीजिए, निश्चित रूप से दो समाचार पत्रों के नाम पर, किसी समाचार पत्र के नाम पर एक प्रश्न होता ही होता है। तीन तरह के पत्रकार होते हैं, उन पर एक तरह के पत्रकार के बारे में, चाहे वो फ्रीलांसर पत्रकार हो या अंशकालीन पत्रकार हो या पूर्णकालीन पत्रकार हो, इसमें एक पूछा ही जाता है, है ना। समाचार पत्र का जो उल्टा पिरामिड वाला प्रश्न है, संपादक का प्रश्न है, संपादक क्या होता है, आलेख फीचर लेख क्या होता है, इनकी विशेषता से संबंधित एक प्रश्न अवश्य आता ही आता है। टीवी की न्यूज, ब्रेकिंग न्यूज और उसकी बाइट्स वगैरह, इस पर आधारित भी एक प्रश्न आता है। और एक प्रश्न आता है पत्रकारिता के प्रकार के आधार पर। तो ये कुछ कॉमन प्रश्न जो अभी तक परीक्षा में आ चुके हैं, उन प्रश्नों का सटीक उत्तर टू द पॉइंट कैसे लिखे, हम अपनी आने वाली सीरीज में बताने वाले हैं। इस प्रश्न में आपको ये बातों का ध्यान रखना है। इसमें से जरा सा अगर एक शब्द गलत हो गया तो आपका एक अंक चला जाएगा, लेकिन थोड़ी सावधानी से सटीक उत्तर लिखा तो पूरे पांच के पांच अंक आपको मिलने वाले हैं और निश्चित रूप से मिलेंगे, हम आपके साथ हैं।
एक प्रश्न आएगा छठा, कविता, कहानी, नाटक की जो रचना प्रक्रिया है उस पर आधारित एक प्रश्न आएगा कि जब आप कविता लिखते हैं, कहानी या नाटक लिखते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखते हैं। ये साधारण बात है, कहानी कहानी होती है, उसे सुनाना होता है और नाटक को मंच पर दिखाना होता है। तो मंच पर दिखाने के लिए किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, है ना। उसमें वेशभूषा होती है, पात्रों के संवाद होते हैं और कहानी में कहानी का शीर्षक होता है, इसमें कहानी का जो एक प्रवाह होता है। इसी तरह कविता में भाव, भाषा, रस, छंद, अलंकार का अपना महत्व होता है, गति, यति, लय का अपना महत्व होता है। तो इन पर आधारित कोई एक प्रश्न आपको करना पड़ सकता है जो पांच नंबर का होगा। इसके बाद सातवां प्रश्न जो आपका आएगा दोस्तों, समाचार पत्र लेखन में उल्टा पिरामिड शैली पे आ सकता है। फीचर लेख, न्यूज़पेपर में आप एडिटोरियल पेज खोलकर देख लेना, हिंदी हो या इंग्लिश, उस एडिटोरियल पेज पर एडिटर जो अपनी बात लिखता है वो लेफ्ट साइड में रहती है, जिसे संपादकी कहते हैं। एडिटोरियल या संपादकी वहां लिखा रहता है, उसके नीचे किसी का नाम नहीं होता है, क्योंकि वो पूरे समाचार पत्र की विचारधारा होती है, इसलिए किसी एक लेखक का नाम नहीं होता। तो संपादकी पर आलेख बीच में एक बड़ा होता है जिसमें बहुत सारे एग्जाम्पल और डाटा देकर के अपनी बात कोई लेखक कहता है, उस आलेख पर कोई प्रश्न आ सकता है और फीचर लेखन पर भी कोई प्रश्न आ सकता है। तो ये पांच नंबर का रहेगा। तो आलेख कैसे लिखे, फीचर लेख कैसे लिखे या संपादकी क्या होता है, इन सब पर भी एक सीरीज, इस हमारी सीरीज के अंतर्गत एक वीडियो, एक दो वीडियो हम जरूर डालेंगे, जिससे कि आपको पूरे पांच में से पांच अंक मिले और आपको मालूम होना चाहिए कि फीचर लेख और आलेख में जो साधारण सा अंतर है वो अंतर क्या होता है। ठीक है, आ, ये आपके सात प्रश्न जो आएंगे ये आपके खंड क और ख में रहेंगे। खंड क में आपका अपठित गद्यांश और पद्यांश रहेगा जो कुल पंद्रह अंक का रहेगा, और तीसरे से सातवें प्रश्न तक आपको निबंध, पत्र और अभिव्यक्ति माध्यम के प्रश्न और समाचार लेखन आलेख, ये कुल मिला के पच्चीस नंबर के रहेंगे। तो टोटल पच्चीस और पंद्रह नंबर के अपठित गद्य पर चालीस अंक, ये आधा प्रश्न पत्र आपका हो गया जिसका संबंध आपके गद्य और पद्य से नहीं था। आइए अब जो तीसरा भाग रहेगा पाठ्य पुस्तक वाला, इस पाठ्य पुस्तक में आपकी जो किताब है आरोह भाग दो और वितान भाग दो, इससे प्रश्न होंगे। वितान भाग दो से दस नंबर के प्रश्न होंगे और आरोह भाग दो से तीस मार्क्स के प्रश्न होंगे। इन तीस में से पंद्रह अंक कविता के वाले पार्ट के होंगे और बाकी के आरोह वाले भाग से हो सकते हैं।
पंद्रह आरोह से हो सकते हैं, पंद्रह आरोह के गद्य भाग से, पंद्रह पद्य भाग से तीस और दस नंबर आपके वितान से। ऐसे कुल मिलाकर चालीस अंकों के प्रश्न होंगे। तो आरोह भाग दो में काव्य खंड जो है, इसमें से किसी, कोई एक काव्यांश दिया जाएगा कविता की चार या छह लाइन या आठ लाइन। उस कविता का जो अर्थ क्या है, भाव क्या है, इस पर दो प्रश्न रहेंगे या तीन रहेंगे। अगर दो प्रश्न होंगे तो तीन तीन मार्क्स के और तीन प्रश्न होंगे दो दो मार्क्स के, यानी प्रश्न टोटल छह अंक के रहेंगे। और ऐसा रहेगा कि चार में से तीन हल करना है या तीन में से दो हल करना है, इस तरह का रहेगा। ठीक है, तो आप इस बात को ध्यान देंगे और किसी एक काव्यांश पर अर्थ ग्रहण से संबंधित तीन प्रश्न या आपको अगर हल करना है तो बहुत सरल है। इसके लिए आपने अगर कविता को पढ़ा है, उस कविता का केंद्रीय भाव है, उसका सारांश भी आपको मालूम है, तो उस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखकर पूरे के पूरे छह अंक लाएँ, इसमें केवल आपको to the point answer answer लिखना है और उस कविता का जो मुख्य भाव है, जो प्रश्न में पूछा गया है, उसको छूते हुए आपको उत्तर को लिखना है। काव्यांश के सौंदर्य बोध पर दो प्रश्न रहेंगे। एक काव्यांश आएगा और उसमें यह पूछा जाएगा कि बताइए इस कविता में, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है, ये कविता कौन से छंद में लिखी गई है, इसके लेखक कौन है, है ना, और इसका केंद्रीय भाव क्या है। तो उस जो काव्यांश रहेगा उसका भाव क्या है, उसका संदर्भ क्या है, उसका प्रसंग क्या है। इसके साथ साथ ये पूछा जाएगा कि उसमें रस कौन से प्रयुक्त हुए, छंद कौन सा है, अलंकार क्या है, उसमें गुण क्या है और उसको गाया जा सकता है या नहीं। छंद है तो मुक्त छंद है या अन्य किसी प्रकार का छंद है। इस तरह से बहुत ही शॉर्ट में आपको ये सारी चीजें हम एक ही वीडियो में बता देंगे, जिससे कि आप पाँच में से पाँच अंक कैसे लाएँ। अगर आपको ये भी पता नहीं है कि उस कविता में कौन सी भाषा है और कौन सा छंद है, तो मैं आपको बताऊँगा कि कुछ भी पता नहीं होने पर भी आप क्या लिखेंगे, जिससे कि पाँच में से कम से कम तीन मार्क्स या चार मार्क्स आपको आसानी से मिल जाए। ये तरीका हम आपको हमारे आने वाले सीरीज में जरूर उदाहरण के साथ बताएँगे। तो ये जो प्रश्न रहेंगे दोस्तों, तीन प्रश्न मैंने आपको बताए हैं, काव्यांश का सौंदर्य बोध पर, अर्थ ग्रहण पर आधारित और एक विषय वस्तु पर आधारित भी जो प्रश्न रहेंगे, एक तीन मार्क्स का, एक दो मार्क्स का। तो कुल मिला के ये पंद्रह मार्क्स के आपके काव्य खंड से प्रश्न आएँगे और ऐसे ही पंद्रह मार्क्स से गद्य भाग से आने वाले हैं। गद्य भाग में आपको दो गद्यांश दिए जाएँगे, अथवा में रहेंगे, उनमें से एक ही गद्यांश को हल करना है और उस गद्यांश का भाव क्या है, अर्थ क्या है और उसका मतलब क्या है, इसी पर आधारित दो प्रश्न रहेंगे छह नंबर के, और तीन रहेंगे तो दो दो नंबर के रहेंगे, टोटल मार्क्स छह ही होगा।
ठीक है, तो छह नंबर का प्रश्न आपका गद्यांश में से रहेगा और उसी गद्यांश में से आपको आंसर लिखना है समझकर। अगर आप ऐसा का ऐसा ही गद्यांश में से पूरी की पूरी लाइन लिख देते हैं तो जरूरी नहीं है कि छह में से छह अंक मिले, लेकिन थोड़ा सा उसका मतलब या भाव समझकर लिखेंगे तो आपको पूरे छह में से छह अंक मिलेंगे। इस बात को हमेशा ध्यान रखिए। अगला जो प्रश्न होगा बारहवां, वो पाठ की जो विषय वस्तु है, चार में से तीन बोधात्मक प्रश्न है। तीन तीन मार्क्स के तीन प्रश्न रहेंगे, चार में से तीन ही आपको हल करना है। जो आपकी टेक्स्ट बुक है, जो पाठ्य पुस्तक है, उसके पीछे जितने भी प्रश्न दिए हुए हैं उन्हीं प्रश्नों में से वो प्रश्न हो सकते हैं, या एक प्रश्न या दो प्रश्न उसमें से किताब के बीच में से एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनाया हुआ भी हो सकता है। ये नौ नंबर का तो आपको ऐसे तीन प्रश्न रहेंगे टोटल, तीन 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 नौ, और जो गद्यांश रहेगा उसका टोटल छह नंबर, तो नौ और छह पंद्रह ये हो गया, पंद्रह आपके काव्यांश के हो गए, तीस नंबर होंगे, चालीस पहले हमारे हमने काउंट कर लिए थे, सेवेंटी मार्क्स का हो गया। अब आइए वितान भाग दो। वितान भाग दो में आपके जो प्रश्न हैं वो चार नंबर के प्रश्न, दो दो नंबर के दो छोटे प्रश्न रहेंगे और तीन तीन नंबर के दो रहेंगे। ऐसे छह और चार कुल दस नंबर के चार प्रश्न रहेंगे। दो का उत्तर थोड़ा ज्यादा शब्दों में लिखना है, दो का कम में। और इसमें बिल्कुल सिंपल है बच्चों, बिल्कुल सिंपल है कि आपकी तीन चार तो केवल टोटल चैप्टर है इसमें वितान भाग दो में। एनी बेसेंट वाला में कौन कौन से कॉमन क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, आप चारों का उन मुख्य प्रश्नों का केवल अभ्यास कर ले जो अभी तक पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं या जिनकी संभावना है। उन्हीं प्रश्नों पर बहुत अच्छे से आपको तैयारी हम करवा देंगे एक या दो वीडियो में, आप उनको जरूर देखिएगा। फिर भी इसके प्रश्नों के उत्तर भी आपको टू द पॉइंट लिखना है, बहुत लंबे चौड़े नहीं लिखना है। और हिंदी का ये जो कुल तेरह प्रश्न आएंगे आपके पास 80 मार्क्स का यह प्रश्न पत्र हल करने के लिए आपको तीन घंटे कम भी पड़ सकते हैं। अगर आपने सोच समझकर आंसर नहीं लिखा और अति आत्मविश्वास में उत्तर लिखे तो आपको बहुत कम समय पड़ सकता है। लेकिन पहले से ही आपने अभ्यास किया हुआ है और अगर आप हमारे ये जो सीरीज आने वाली है बारहवीं के परीक्षा की तैयारी से संबंधित विशेषकर हिंदी प्रश्न पत्र के लिए आप आठ से दस वीडियो कुल अगर हमारे रहेंगे, ये दस बारह वीडियो ही आप देख लेंगे, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आप 80 में से 80 अंक लाने का प्रयास करेंगे। और सोच लीजिए 75 से 80 के बीच आपके मार्क्स आएंगे और 20 आपके पहले वाले मिला लिए तो आप में से हर कोई विद्यार्थी 95 अंक ला सकता है और अपना ओवरऑल परसेंटेज बहुत अच्छा कर सकता है। तो आप अगले वीडियो का इंतजार कीजिए।
बहुत शीघ्र हम उसे अपलोड करने वाले हैं अपने चैनल पर। हमने जो आपको आपके प्रश्न पत्र के स्ट्रक्चर और तैयारी के बारे में जो बातें समझाई, आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए कमेंट्स बॉक्स में। और दोस्तों आखिरी एक बात, आपने अभी हमारा चैनल अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब इसे जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से हमेशा बढ़ता है, कम नहीं होता। जितना ज़्यादा आप इसे शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपके दोस्तों का और हर किसी का भला होगा, आपका तो अपने आप होगा ही। ठीक है, नमस्कार, धन्यवाद।